दोस्तों, ऐसा क्या हुआ जब इंडिया के दो ग्रेट माइंड्स swami vivekananda और jamshedji tata मिले, तो क्या हुआ जिसने इंडिया की किस्मत बदल दी, इंडिया में साइंस एंड टेक्नोलॉजी को पूरी तरीके से बदल के रख दिया। ये कहानी है 1893 की। 31 मई 1893 को एक स्टीमर में, जो स्टीमर योकोहामा से कनाडा के वैंकूवर जा रहा था, उस स्टीमर में मिले jamshedji tata और swami vivekananda. jamshedji tata शिकागो जा रहे थे एक इंडस्ट्रियल एक्सपो के लिए और swami vivekananda world religion congress में जा रहे थे। jamshedji tata जो कि लगातार कई बार जापान जाते रहते थे, वो उसी होटल में ठहरे थे जहां पे swami vivekananda रुके हुए थे। उस समय दोस्तों अगर आपको अमेरिका या कनाडा जाना होता था तो आपको जापान से होके ही गुजरना पड़ता था। उसके कुछ दिनों के बाद होटल से swami vivekananda और jamshedji tata दोनों ही कैनेडियन पोर्ट वैंकूवर में जाने के लिए तैयार हो गए एसएस एम्प्रेस ऑफ इंडिया नाम के एक लग्जरी स्टीमशिप में, जो कि एक कैनेडियन पैसिफिक स्टीमशिप कंपनी की शिप थी। हालांकि swami vivekananda और jamshedji tata कई बार एक दूसरे को देख के हाय हेलो वाली मुलाकात कर चुके थे, पर उनको गहराई से बात करने का मौका शिप में ही मिला जब वो दोनों उस स्टीमशिप पे चढ़े और बैठे। swami vivekananda ने अपने बहुत सारे एक्सपीरियंसेस शेयर किए jamshedji tata के साथ। swami vivekananda ने कहा कि कैसे वो पूरे इंडिया में घूमे, इंडिया के लेंथ और ब्रेड्थ पूरा कैप्चर कर चुके एज अ वॉन्डरिंग मॉन्क की तरह। उन्होंने कहा कि इंडिया में कैसे इंडियंस को ही ऑप्रेस किया जा रहा है, रिप्रेस किया जा रहा है और फेलो इंडियंस की ऐसी हालत देख के कॉलोनियल पावर्स के हाथों vivekananda खुश नहीं थे। swami vivekananda ये भी कहते हैं jamshedji tata को कि जब वो चाइना गए थे तो चाइना के कई सारे बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज में उन्होंने संस्कृत और बंगाली मैन्यूस्क्रिप्ट्स देखे। swami vivekananda jamshedji tata को ये एक्सप्लेन करते हैं कि वो शिकागो क्यों जा रहे हैं। वो वर्ल्ड रिलीजन कांग्रेस में पूरी दुनिया को बताना चाहते हैं कि सनातन धर्म की ताकत क्या है और सनातन धर्म क्या सिखाता है। इसके बाद jamshedji tata ने भी अपने कुछ विचार रखे। टाटा ने कहा कि वो जापान के फिनोमिनल प्रोग्रेस से देख के बहुत ज़्यादा उत्साहित है और वो इंडिया को भी कुछ ऐसा ही बनाना चाहते हैं। इसलिए वो इंडिया में एक स्टील इंडस्ट्री खोलना चाहते हैं जिसके लिए दुनिया के बेस्ट टेक्नोलॉजी और इक्विपमेंट्स को लेने जा रहे हैं, देखने जा रहे हैं क्या है दुनिया में बेस्ट टेक्नोलॉजी, उनको वो इंडिया लेके आएंगे और इससे वो इंडिया को एक स्ट्रॉन्ग इंडस्ट्रियल नेशन बनाएंगे। vivekananda बहुत उत्साहित हुए jamshedji tata के इस विचार से, पर vivekananda ने कहा कि जो आप बाहर से लेके आ रहे हैं क्यों ना हो हम इंडिया में मैन्युफैक्चर करें, जिसके लिए इंडिया में ही हमें ऐसा साइंस रिसर्च इंस्टीट्यूट खोलना चाहिए जिसमें कि हमारे जो यंग लड़के लड़कियां हैं वो लोग रिसर्च करें और इंडिया में ही चीज़ें मैन्युफैक्चर हो। तो jamshedji tata ने कहा कि मेरा ये प्लान है, मैं ये करने वाला हूँ, मैं ये सोच रहा था। ये जो jamshedji tata और swami vivekananda में इतनी गहरी बातचीत हुई इंडिया के इंडस्ट्रियलाइजेशन को लेके, उसका असर पाँच साल बाद दिखा। पाँच साल बाद jamshedji tata ने swami vivekananda को एक चिट्ठी लिखी। उन्हें कहा कि याद है हमने क्या बात किया था जब हम शिप में शिकागो जा रहे थे, मैं उसी कदम पे आगे बढ़ चुका हूँ और मैं इंडिया में एक रिसर्च सेंटर खोलना चाहता हूँ, मुझे उसके लिए आपकी मदद चाहिए, आपकी गाइडेंस चाहिए। तो swami vivekananda ने sister nivedita को भेजा jamshedji tata के पास एक डिटेल प्लान बनाने के लिए रिसर्च इंस्टीट्यूट के लिए। इसके बाद 1902 में swami vivekananda की मृत्यु हो गई और ठीक उसके दो साल बाद jamshedji tata की भी मृत्यु हो गई। पर दोस्तों उन दोनों को ही नहीं पता था कि ठीक पाँच साल बाद उनका ये सपना पूरा होने वाला है। 1909 में टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस की स्थापना की गई, आईआईएससी। 1909 में टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस की स्थापना की गई और ठीक उसके दो साल बाद 1911 में उसका नाम चेंज करके इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस रखा गया, जो कि आज भारत की पहचान है साइंस के फील्ड में, पूरे भारत का गर्व है, दुनिया का one of the best science and research institute है आईआईएससी। आईआईएससी आज खाली पूरे इंडिया में ही नहीं दुनिया में भी अपनी पहचान बना चुका है और दुनिया का साइटेशन ऑफ फैकल्टी के जो रैंकिंग में नंबर वन पे आता है आईआईएससी। तो भारत के दो महान व्यक्ति swami vivekananda और jamshedji tata के इस गहरे कन्वर्सेशन की वजह से भारत को साइंस और टेक्नोलॉजी का सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट मिला आईआईएससी, जिसने कि भारत के साइंस के फ्यूचर को पूरी तरीके से बदल के रख दिया। तो the ultimate Indian की तरफ से ये दोनों महान व्यक्तियों को भारत का सलाम। जय हिंद।